आज की हमारी कहानी है दा लॉइनेस एंड दा यंग जैकल की एक है शेर की मतलब यह जो फीमेल शेर होती है न उसको हम बोलते हैं लॉइनेस और एक है यंग जैकल यानि की एक है यहाँ पर गीदड़ गीदड़ का बच्चा है एक बार क्या हुआ शेर जो है एक बेबी जैकल को एक छोटा सा गीदड़ का बच्चा था उसे ले के आया ब्राट फॉर इस वाइफ अपनी वाइफ के लिए शी आस्क दा लॉइन तो वो जो शेर नी थी उसने शेर से पुचा कि ये जो बेबी जैकल है ये तुम्हें कहां से मिला ये तुमने कहां से पाया कहां से लेके आया इसे लॉइन ने कहाँ शेर ने कहाँ मैंने पाया इट आया है जैकल के लिए गीदड के लिए I found it stuck कि यह फसा हुआ था कहां पर? इन बुशेस जाडियों में and took him out from there और मैंने इसे जाडियों से बाहर निकाला and took him out from there और वहां से यह जाडियों के बीच में फसा हुआ था वहां से इसे मैंने बाहर निकाला और वहां से मैं से ले के आया तो इस तरह से शेर ने शेरनी से कहा The Lawiness said, शेरनी बोली शेरनी ने कहा But its mother and father would be looking out for it, लेकिन इसके जो माता पिता हैं, वो इसे धूंड रहे होंगे Look out का मतला होता है, धूंड ना, तलाश करना कि इसके माता पिता इसे धूंड रहे होंगे You should have left it there, तुम्हें इसे वहीं छोड़ देना चाहिए था, देखो, should have plus verb की third form, का मतलब होता है, ऐसा करना चाहिए था, तो ये leave की third form होती है, left, leave, left, you should have left it there, शेरनी ने कहा, कि तुम्हें इसे वहीं छोड़ देना चाहिए था, क्यों, क्योंकि इसके माता पिता इसे ढून रहे हो होंगे, no, if I had left it there, शेरनी ने कहा, नहीं, if I had left it there, यदी मैंने इसे वहाँ छोड़ दिया होता, some other animals would have come and hurt this baby, तो अन्य जानवर आये होते और उन्होंने इसे इस बेबी को नुकसान पहुचा दिया होता, देखो, ये conditional sentence है, if I had left it there, यदी मैं इसे वहाँ छोड़ देता न, यदी मैंने इसे यहाँ वहीं छोड़ दिया होता, तो क्या हुआ होता, some other animal would have come, would have plus V3, ऐसा हुआ होता, would have plus V3, would have, some other animal would have come and hurt this baby, कि अन्य जानवर आये होते और उन्होंने इस बेबी को नुकसान पहुचा दिया होता, So, I thought, इसलिए मैंने सौचा, it would be better, कि यह बहतर रहेगा, and safer, और यह ज़्यादा सुरक्षित रहेगा, for this baby, इस baby के लिए, इस baby जेकल के लिए, इस छोटे से गीदल के बच्चे के लिए, to be here with us, कि यह हमारे साथ यहां रहे, to be here with us, कि यह हमारे साथ रहे, said the loin, शेर ने ऐस कहा, the loin is, then vegan, to look after, look after का मतला होता है, देखवाल करना, the young jackal, कि शेरनी जो थी, उसने क्या किया, उसके बाद में, then, बाद में, इसके बाद क्या हुआ, कि जो शेरनी थी, vegan, उसने शुरू कर दिया, क्या, to look after the young jackal, कि जो गीदल का, छोटा जेकल, जो गीदल का जो बच्चा था, उसकी देखवाल करना, शेरनी ने शुरू कर दिया, the loin is, and the loin is, had children of her, on to, अब यह जो शेरनी थी, उसके खुद के बच्चे भी थे, the loin is, had, यहाँ पे, have, की second form के रूप में, had, का मतला है, कोई चीज आपके पास होती है, उसके लिए भी तो लगाते हैं, have, I have a pen, है न तो the loin is, had children of her, on to, यानि कि जो शेरनी थी, उसके भी खुद के सोयम के बच्चे थे, यह two आया है, यहाँ पर भी का सेंस देने के लिए, they all started playing with each, and lived as a family, they all started playing with each, यानि कि इन्होंने, यह जो बच्चे देखो यहाँ पर हैं, यह शेर के बच्चे हैं, और यह गीदल का बच् तो इन्होंने साथ में, एक दूसरे के साथ में खेलना शुरू कर दिया, and lived as a family, और वे जीने लगें, कैसे? एक परिवार के रूप में, lived as a family, और वे एक परिवार की तरह जीए, इस कहानी से क्या संदेश मिलता है, मैं क्या moral है इस कहानी का? no matter who is in need, इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता कि किसे मदद की जरूरत है, you must help them, जिसे भी मदद की जरूरत हो, जो भी असहाय हालत में हो, आपको उसकी मदद जरूर करनी चाहिए, देखो must और should, दोनों का मतलब होता है चाहिए, लेकिन should की strong form होती है must, should की, should की strong form होती है must ह कि जब आपको should को और ज्यादा intensify करना हो, यानि कि और ज्यादा जोर देना हो, तब आप should की जगे must लगाते हो, तो no matter, कि इस बात से कोई फरक ही नहीं पड़ता, no matter who is in need, कि भले ही किसी को भी need, कोई भी need में हो, यानि कि कोई भी जरूरत मंद हो, आपको उसकी मदद जरूर करनी चाहिए, जैसे शेर और शेरनी ने गीदल के बच्चे की की, तो काफी अच्छी इस्टोरी ती है ना, ये सारी की सारी की सारी कहानिया दी गई है, तो इन्हें आप जरूर पढ़ें सारी कहानियों को, आपकी रीडिंग स्किल को इंप्रूव करने में बहुत